हमें ऐसा कोई नहीं होगा जिसने व्रिक्षों को ना देखा व्रिक्षों पे इन पक्षियों को ना देखा इनके घोस्लों को ना देखा इन पक्षियों को अपने छोटे छोटे बच्चों को भोजन कराते ना देखा संसार का सबसे ममत्व वाला दृष्ट होता है चीडिया दूर से अपने चोच में दाना भर कर लाती है स्वयम भोजन करने में असक्षम संतान की चोच में डालती है स्वयम भूकी रहए निस्वार निश्चलतास और जब संतान के पंक निकल आते हैं वो उसे उड़ना सिखा थी और उसके पश्चात उसे सवतंत्र कर देती है अपना जीवन जीने के लिए इस आकाश में उडान भरने के लिए और हम मनुष्य क्या करते हैं जिस संतान को हम पंची की बाती पालते हैं उसके पंक निकलते ही हम उसे बान देते हैं ये सोचके कि कहीं वो दूर उड़कर न चली जए ऐसा नहीं कि इस्तिती में माता पता को संतान से प्रेम नहीं है अवश्य किन्तु इसमें प्रेम पर मोह भारी पड़ जाता है जो स्वयम अपने और संतान के भविश्य के बीच में बाधा बन जाता हम यह भूल जाते हैं कि हम केवल जन्म दाता है भाग्यविदाता नहीं तो जब प्रेम में मोह आ जाए तो वह प्रेम नहीं स्वार्थ बन जाता है इसलिए प्रेम को पास रखिए और मोह को दूर क्योंकि जिससे प्रेम करते हैं उसका विकास नहीं रोका करते हैं राधे राधे